अगर आप यूनिवर्सिटी में English medium course ही क्यों ना पढ़ा रहे हों, लेकिन अगर स्टूडेंट ये चाहता है कि वो अपनी लोकल भाषा में एग्ज़ाम लिखे तो उसे इजाज़त दी जाए, ऐसा कहना है UGC का। University Grants Commission ने ये कहा कि इस, जहाँ तक बात है पढ़ाने की, टेक्स्ट बुक की बात हो या कोर्स पढ़ाने की बात हो, टीचिंग में लोकल लैंग्वेज को इंकलकेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। टीचर्स को भी ये कोशिश करनी चाहिए कि बच्चों को उनकी लोकल भाषा में पढ़ाया जाए और जो वो एग्जाम्स लिखते हैं या जो textbooks हैं उनकी लोकल लैंग्वेज में इंटरप्रिटेशन हो, ताकि बच्चों को आसानी से सब्जेक्ट समझ में आए। इसके साथ साथ में ये भी कहा गया कि मान लीजिए English medium university है, English medium में ही कोर्स पढ़ाया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर कोई स्टूडेंट कहता है कि मैं अपनी लोकल भाषा में एग्जाम लिखना चाहता हूँ तो उसे इजाज़त दी जाए और साथ ही में सहायता की जाए textbooks की लोकल लैंग्वेज में ट्रांसलेशन करके, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग स्टूडेंट्स में आ सके। ये एक दिक्कत है जो मैंने भी एक्सपीरियंस किया है कि बहुत बार यूनिवर्सिटीज़ में मान लीजिए कोई बच्चा स्कूल टाइम से ही Hindi medium स्कूल में पढ़ा है, लेकिन यूनिवर्सिटीज़ में Hindi medium universities की कमी है, जिस वजह से जब वो English medium university में स्विच करते हैं बहुत सारी परेशानियां बच्चों को झेलने को मिलती हैं कि ऑलरेडी वो बचपन से ही अगर Hindi medium में पढ़े हैं, Hindi भाषा में एग्जाम देते आए हैं, अचानक से उन्हें अगर English में शिफ्ट करना पड़ता है तो काफ़ी प्रॉब्लम होती है। हम जब मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थी तब भी इस तरीके के इंसिडेंट सामने आए जहां पर स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट किया कि हमें एग्जाम लिखने की इजाज़त दी जाए Hindi के अंदर। वहीं कुछ प्रोफेसर्स ने आपत्ति इस बात पर जताई कि हम Hindi ठीक से पढ़ नहीं पाते, हमें Hindi ठीक से समझ नहीं आती, अगर Hindi में एग्जाम दिया जाएगा तो हम कैसे समझेंगे। लेकिन इसी का कोई वे आउट निकालने की ज़रूरत है और अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ऑलरेडी एम्फसाइज करके ये कहा जा रहा है कि आप लोकल लैंग्वेजेस को एनकरेज करें। इसी के चलते अब University Grants Commission ने भी ये कह दिया है कि अगर कोई लोकल लैंग्वेज में एग्जाम देना चाहता है तो उसे एनकरेज किया जाए। Jammu Kashmir की बात की जाए तो ऑफिशियल लैंग्वेजेस में Dogri भी आ चुकी है, Kashmiri भी आ चुकी है। अब अगर कोई यूनिवर्सिटी लेवल पर Dogri में एग्जाम लिखना चाहता है तो उसे एग्जाम लिखने की इजाज़त मिलनी चाहिए। वहाँ पर यह नहीं कि प्रोफेसर्स या फिर जो यूनिवर्सिटी की फैकल्टी है वो ये कहकर इनकार कर दे कि भाई अगर Dogri में आप एग्जाम लिखेंगे तो चेक कौन करेगा, हमें कैसे मालूम चलेगा कि ये लिखा क्या है। जो टीचर्स हैं, जो प्रोफेसर्स हैं, उन्हें अपनी कमांड स्ट्रॉन्ग करनी है लोकल लैंग्वेजेस पर, ताकि वो बच्चों में इंफॉर्मेशन प्रॉपर तरीके से पहुंचा पाए। कोई व्यक्ति अगर यूनिवर्सिटी लेवल तक पहुंच रहा है और उसकी लोकल लैंग्वेज पे कमांड अच्छी है तो आपको भी कोशिश करनी है कि आप उसे उसी की भाषा में समझा पाएँ जो भी कॉन्सेप्ट है। और जाहिर सी बात है, ये पुरानी एक कहावत भी है कि अगर आप मुश्किल से मुश्किल कॉन्सेप्ट को आसान भाषा में नहीं समझा पा रहे, यानी कि आपकी नॉलेज में गैप है, आपकी इंफॉर्मेशन में गैप है, तभी आप एक आम व्यक्ति को उस कॉन्सेप्ट को समझाने में असफल हो रहे हैं। अब University Grants Commission ने कह तो दिया है कि इजाज़त दे दी जाए लोकल लैंग्वेज में एग्जाम देने की, लेकिन देखना ये होगा कि कितने ऐसे बच्चे हैं जो एग्जाम देने के लिए राजी होते हैं लोकल लैंग्वेजेस में, और वहीं यूनिवर्सिटी किस तरीके से मैनेज करेगी अगर कोई व्यक्ति कल को कहता है कि मैं Kashmiri में एग्जाम लिखना चाहता हूं, मैं Dogri में एग्जाम लिखना चाहता हूं, मैं और किसी भाषा में एग्जाम, भद्रवाही में, पहाड़ी में, गोजरी में एग्जाम लिखना चाहता हूं।